लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है राश्टुपती से मिले है विपक्षी सांसद मनिपूर मामले को लेकर विपक्षी सांसदों का किये मीटिंग राश्टुपती से इस वक्त खड़गे कुछ कह रहा है सुलू हम वहाँ पर बताये हैं जो वहाँ पर सरकारी इमेजम से वहाँ पर विपन आरे कि हमारे लान शिंग साथ आप झाला थे और जब दो कमुनिटी माइटी कमुनिटी और कुकी कमुनिटी ये दोनों में अब जो लडाई चल रही इसको शांती के साथ रखना है तो प्रदान मंद्रियों पर विजिट करना चाहिए था ब्यान में अब तक महां नहींगे उसके बारे में बोले नहीं लास्ट में एक भाशिन देंगे चले जाएंगे तो ये बड़ी दुक्री की बात है और पार्लमेंट में ये नया नहीं है 267 या अजन्मेंट मोशन ये हमेशा पहले देते गहे हैं हमारे पास मैं पढ़के बता सकता हूं लेकिन समय की अभाव से मैंने कहूंगा 13-13-14-14 ऐसे उधारन है जिसमें 267 को परमिशन दिया गया है सारा बिजनेस स्टॉप करके डिसकेशन लिया गया है इवान अजन्मेंट मोशन को भी ऐसा ही डिसकेशन के लिए अलाव किया गया है लेकिन ये सरकार ना डिसकेशन को अलाव कर रहे ना किसी बात सुनी के लिए भी तयार नहीं है ये एक तूसरी चीज हर्याना में जो दंगे हो रहे हैं वो उनके आखों के सामने है प्राइम मिनिस्टर के आफिस से सो किलोमेटर भी नहीं है उसके अंदर है वहाँ पर इतनी घरवड़ी चल रहे हैं लोगों को जाके मार रहे हैं ये कहां का रोल है अरे बिल्ली से नस्दीक राजी में भी ऐसा होता है तो वो कोई उसका संजान भी नहीं लेते और ये दूर की बात तो अलक है तो इसलिए हम इस सारी चीज़ों को वहाँ पर बता है जाए हर्याना का हो और मनिपूर का मुद्धा तो नाइटिक टूड़े से हम उठा रहे हो भी है तो इतना सारी चीज़े हम बता है बताने के बाद वह देखने का या सुनने का उन्हों कि प्रदान मंद्री वहाँ पर जाए या बात करें वहां का सिच्वेशन क्या है और वहां पीस लाने के लिए शांती लाने के लिए क्या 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 कदम उठाना वो करना चाहिए और वहां के लोगों को जो रहात मिलना चाहिए वो देना चाहिए राष्ट्रे अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे को आपने सुना उन्हों का कि राष्ट्रपती से मुलाकात हुई है और राष्ट्रपती ने आश्वासन दिया खे हम चाहते हैं कि पेम मोदी इस पर जवाब दे और संक्सद में एक मुकमल बहस हो अब देखे लगवपक्ष रूल तू सिख सेवन के तहब चर्चा की मांग कर रहा है जिसमें असीमीत चर्चा हो सकती है और सरकार की तरफ से एक कहा गया कि रूल वन सेवन सिक्स के तहब चर्चा होगी जिसमें की सीमित चर्चा हो सकती है अब इसी को लेकर राष्टपती से मुलाकात और वहाँ पर जाकर क्या कुछ हुआ इस तरीके से अपनी बात को ब्रीफ किया मलिक आजुन खड़के ने पत्रकारता कोई इमोशन नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार ठोपना है पत्रकारता क्या है? पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुदू है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सत्रह जुलाई से सोबबार से शुक्वार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी न्यूज पर एबीपी न्यूज आपको रखे आगे